परवका अपना अलग महत्व है लेकिन जब दीब दिपावली परवकी बात आती है तो काशी अपने आप याद आ जाती है काशी में देव दिपावली परवका अलगी रंग देखने को मिलता और इस बार भी 23 नवंबर को यहाँ पे देव दिपावली मनाई जाएगी जिसके तैयारिया जोरो पर चल रही है अभी हम मौझूद है वारांसी के दस समित घाट पर और यहाँ पर आप जैसा की देख भी सकते हैं कि देव दिपावली की तैयारी जोरो पर है इस बार यहाँ की देव दिपावली जवान जो हमारे सहीद है उनके नाम से यहाँ पर दीप जलाया जाएंगे और पूरा का पूरा यह दीप दिपावली का समारव उनहीं के नाम से होगा इस बार हमारे चीप मुख्य आती थी यहां की उत्तरप्रदेश की मुख्यमंत्री योगी आदितनात होंगे जैसा कि आप हमारे पीछे देख भी सकते हैं मैं अपने कैमरामेन को कहूंगी कि वो दिखा है यहां पर इंडिया गेट के प्रती रूप का एक प्रती रूप यहां पर बनाई जाएगी जिसके सामने सेना की जो छोटी टुकडी है वो सलामी देगी और हमारे जो अमर जवान है जिन जो अपनी जान को जोखिम में डालके हमारी रक्षा करते हैं नाम से सलामी दी जाएगी। पूजन की आर्टी का अलगी नजारा होता है वहाँ पे दो रिद्धी सिद्धियां होती है जो आर्टी करने वाले याचक है उनके आसपास वो पंखा डुलाती है इसके साथ इस बार मागंगा की एक प्रतिमा इस्थापित की जाएगी जहां पे लगबग जो देसी कॉलकाता मागंगा की बाट की जाती है तो काशी में देवदि पाउली मनाने का अपना इक अलग तरीका अलग रूप दिखता है यहां पे कुल 64 घाट है और 84 के 84 घाटों पे अलग अलग दीप्रजुन किया जाता है गहमा गंगा में दीव दान किया जाता है इस बार यदि हम देव दिपॉले के काशी के घाटों के प्रोग्रामों की बात करें तो इस बार बताते कि हम आपको के लेजर लाइट के माध्यम से गंगा की लहरों पे गंगा की कथा को केरा जाएगा उनके जीवनी को केरा जाएगा उसके साथ ही सभी घाट है जिसमें पंचगंगा घाट, राजगाट, दससमेद घाट, असी घाट इत्यादी जो कुछ नामचीन घाटों इस घाटों पे अलग-अलग प्रूप के जहांकिया सजाए जाएगी जो लोगों के आकर्शन का मुख् शक्यें द्रहुंगी